Hello friends, आज जो मैं दिखाने वाला हूँ वो आपका बेसिक ट्रबल शूट पार्ट है, जो आपका होम बेसिक के लिए भी यूज़ होता है। ऑफिस में भी कई कई बार दिक्कत होता है आपका। कई कई बार आप देखते हैं कि आप कनेक्टिविटी आपका सही हो या LAN सही हो, फिर भी आपका INTERNET कनेक्शन नहीं आ रहा है। तो हम लोग अचानक से तुरंत फ़ोन कर देते हैं ISP को। ISP कहते हैं कि हम लोग एंड से सब कुछ सही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो मैं कुछ बेसिक ट्रबल शूट दिखाने वाला हूँ जिससे आपको ये पता चले कि आपका जो INTERNET प्रोवाइडर है वो सही है या आपका ही सिस्टम में कुछ प्रॉब्लम है। तो इसमें देखिए आपका दो तरीके से आपका INTERNET कनेक्शन मिल सकता है, एक आपका वाईफाई और दूसरा LAN. मैं अभी वाईफाई के साथ कनेक्टेड हूँ तो इसलिए यहाँ पे वाईफाई दिखा रहा है। और अगर आपका बेसिकली LAN केबल से कनेक्टेड है, Cat 6 हो Cat 5 हो, तो आपको यहाँ पे एक कंप्यूटर जैसा साइन मिलेगा। अगर आपका INTERNET ना हो तो आपको यहाँ पे दिखाएगा नो INTERNET एक्सेस, जो कि आप देख रहे थे कि मुझे INTERNET दिखा रहा है। और आपका अगर LAN कनेक्शन के साथ हो तो वो येलो कलर का एक मार्क आ जाएगा, जिससे आप देख सकते हैं कि उसमें INTERNET नहीं है। आपका LAN तो कनेक्टेड है पर आपका INTERNET नहीं है। कई कई बार ऐसा भी हो सकता है आपका LAN का वायर जो है वो लूज है, आप एक बार वो चेक कीजिए। नेक्स्ट जो अभी दिखाने वाला हूँ ये है आपका विंडोज़ are, जो मेरा पिछले वीडियो में भी देखे होंगे। आप वहाँ पे CMD type कीजिए और then उसमें आप आपका IP configuration देखिए। तो ये IP configuration भी एक तरह से आप चेक कर सकते हैं कि आपका कौन सा IP है, आपका गेटवे क्या है, आपका सबनेट मास्क क्या है। तो आप देखिए यहाँ पे मेरा 1.234 IP है और मेरा गेटवे है 1.1। तो मैं सबसे पहले चेक करने वाला हूँ कि मेरा गेटवे सही है कि नहीं है। तो ये आपका जो IP address है ये DHCP भी हो सकता है और आपका स्टैटिक भी हो सकता है। ठीक है, ये चेक कीजिएगा कि ये आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर आपको किस तरह से अगर IP नहीं दिखाई दे रहा तो इसका मतलब IP में भी इशू हो सकता है, वो मैं नेक्स्ट में बताऊंगा। फिलहाल तो मैं अपना गेटवे को पिंग करना चाहता हूँ ताकि मैं चेक कर सकूँ मेरा गेटवे के साथ लिंकअप सही है कि नहीं है। तो ये देखिए मेरा आपका रिस्पॉन्स जो है पिंग करने के बाद वो मेरा सही है, इसमें कोई इशू नहीं है। इसका मतलब मेरा गेटवे तक पहुंच रहा है। अगर गेटवे तक नहीं पहुंच पा रहा है तो मैं एक बार राउटर भी चेक करूंगा। अभी मैं चेक करता हूँ, मेरा ये आपका ग्लोबल DNS है 4.2.2, तो इससे आप चेक कर सकते हैं आपका INTERNET कनेक्शन। 4.2 आपका DNS है, तो ग्लोबल DNS माना जाता है इसको।
तो इसमें मेरा 4.2.2 आ रहा है। कई कई बार ऐसा भी हो सकता है आपका 4.2.2 पिंग कर रहा है या आपका ब्राउजर में कुछ भी ओपन नहीं हो रहा है, गूगल हो, यूट्यूब हो, याहू हो, कुछ भी ओपन नहीं हो रहा है। तो इससे इसका मतलब ये है कि आपका डीएनएस में कुछ इशू है। तो कई कई बार डीएनएस में भी इशू होता है, हम लोग नहीं डालते हैं डीएनएस। तो हम लोग सबसे पहले तो उसके बाद जो अब मेरा 4.2 रिस्पॉन्स आ गया, अभी मैं google.com को पिंग करके चेक करना चाहता हूँ कि मेरा आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर नहीं आ रहा है इसका मतलब आपका डीएनएस में पक्का इशू है। तो किस तरह से ये भी चेक करेंगे किस तरह से मैं डीएनएस को कॉन्फ़िगर करता हूँ मेरा सिस्टम में। तो इसके लिए आपको फिर से विंडोज are press करना पड़ेगा रन ओपन करने के लिए, then control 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 type करके आप एंटर कीजिए और उसके बाद नेटवर्क एंड शेयरिंग सेंटर में जाइए। उसमें देखिए आपका जो भी कनेक्टिविटी है यहाँ पे आपको दिख जाएगा कनेक्शंस में। तो ये मेरा वाईफाई के साथ है तो इसलिए वाईफाई दिखा रहा है। तो मैं इसे क्लिक करूँगा और उसके बाद जो भी डीएनएस है उसमें मैं चेंजेस करूँगा। ये देखिए यहाँ पे मैं राइट क्लिक करता हूँ तो मेरा जो प्रॉपर्टीज़ है वो दिखेगा। प्रॉपर्टीज़ में हिट करता हूँ तो मुझे यहाँ पे IPv4 दिखेगा। ये देखिए यहाँ पे ऑप्टेन IP address है, मतलब मेरा DHCP से IP ले रहा है। अगर use the following IP address का मतलब ये है कि आप स्टैटिक IP भी डाल सकते हैं और यहाँ पे दिया होगा अगर आपका यूज this following IP है। और यहाँ पे देखिए कई कई बार ऑप्टेन DNS server automatically होता है, तो कई कई बार राउटर में शायद कॉन्फ़िगरेशन कुछ गलत हो जिसके वजह से आपका DNS नहीं प्रोवाइड कर रहा है। आपको IP तो प्रोवाइड कर रहा है पर DNS provide नहीं कर रहा है। यहाँ पे भी आप फॉलोइंग DNS choose करके आप आपका स्टैटिकली आप इसको डिफाइन कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे ऑलरेडी दिया हुआ हूँ 4.2.2.2, इसके वजह से मेरा पिंग भी हो रहा है और google.com भी खोल रहा है और कोई भी ब्राउजर में कोई भी वेबसाइट मेरा ओपन हो रहा है। तो अगर ब्राउजर में ओपन नहीं हो रहा है और आपका 4.2.2 पिंग हो रहा है, इसका मतलब समझ लीजिएगा आपको यहाँ पे DNS set करना पड़ेगा। तो ये कई बार मैं देख चुका हूँ ये वाला इशू। तो इसमें हम लोग छोटे छोटे बात में हम लोग ISP को कॉल कर लेते हैं, फिर ISP कहते हैं कि मेरा इंटरनेट कनेक्शन सही है, पर एक्चुअल इशू आपको समझ में आया दोस्तों कि ये बेसिकली DNS का इशू है। अच्छा, तो और नेक्स्ट मैं जाना चाहता हूँ, इसमें देखिए ओके कर दिया मैंने, मतलब मेरा सेट हो चुका है और यहाँ पे मैं क्रॉस कर रहा हूँ। तो ये सब आप ध्यान में रखते हुए आप काम कीजिए। तो मेरे ख्याल से अगर इसके बावजूद इशू हो रहा है, मतलब ISP से इशू है कंफर्म, आप अपना IT person को कॉल कीजिए या आपका ISP जो भी है ISP को कॉल कीजिए कि मेरा इंटरनेट नहीं आ रहा है। Thank you दोस्तों।